प्रेरक कथाओं में आज की कहानी का शिर्चक है ये तेरा यार है और वो मेरा यार है कॉलेज में पढ़ने वाला आज कल के मस्ती की माहौल में चलने वाला एक प्रेमी प्रेमिका का यूगल जोड़ा आपस में अपनी बाइक पर बैठे मौज मस्ती भरे अंदाज में जा रहे थे रास्ते में एक पान के दुकान में उन्होंने बाइक रुकी और दोनों सिग्रेट लेकर फूकने लगे उस पान के दुकान के बगल में नीचे एक फकीर अपने में मस्थ लगा बैठा था तब ही मस्ती मस्ती में कॉलेज की यूती ने सिगरेट के धुए को उस फकीर की तरफ फूकना शुरू किया फकीर यूवती की तरफ देखकर हलके से मुस्कुरा कर अपने में मस्थ हो गया यूवती ने अपने आशिक से कहा कि देखो ये मुझे देखकर मुस्कुरा रहा था और तुम चुप चाप देख रहे हो यूवक ने कहा छोड़ो फकीर है ऐसे ही मुस्कुरा दिया होगा सिगरेट खत्म होने के बाद उन दोनों ने पान चबाना शुरू किया और इस बार पान चबाते चबाते यूवती ने पान की थूख को फकीर के सिर पर थूखना शुरू किया इस बार भी फकीर मुस्कुरा कर अपने में मस्त हो गया इस युवती से रहा नहीं गया और अपने यार से बोली तुम कैसे यार हो ये फकीर बार बार अपनी बुरी नजर से मुझे देखकर मुस्कुरा रहा है और तुम तमाशा देख रहे हो फिर क्या यूवती का यार जोश में आ गया और उस फकीर के पास जाकर उसे गाली दिता है लेकिन फकीर इस बार भी मुस्कुराता हुआ अपने में मस्थ हो जाता है फकीर की मुस्कुराहट उस यूवती के यार को अपनी बेज़ती लगती है अपनी जवानी के जोश में उस फकीर की गाल पर एक जहापड रसीद कर उसकी जेब में पड़े 10 रुपे के नोट को हवा में उडाते हुए वह निकल जाता है और दोनों उस पर खिल ले उडाते हुए अपनी बाइक से रफ्तार में कुछ दूर ही निकलते हैं कि उनकी बाइक से सड़क पार करता हुआ एक छोटा सा बच्चा टकरा कर घायल हो जाता है और बाइक का बैलेंस बिगड़ते ही दोनों सड़क किनारे कीचर में गिर जाते हैं गिरते ही यूती का पूरा मूँ कीचर से सन जाता है और कीचर में पड़े पत्थर से टकरा कर उसका सर्भी खून से लगपत हो जाता है और कुछ देर बाद जब उस घायल बच्चे के परिवार को ये बात पता चलती है तो फिर क्या पूरा गाम ही उमड़ा पड़ता है सरक पर उस यूति के प्रेमी पर शराब और लापरवाही पुर्वक गाड़े चलाने का इलजाम लगाते हुए उसे खूब पीटते हैं लोग कोई गाल पर जड़ते कोई सर पर जिसको जहां मिला मारते गए और वहां एकट्टी कुछ भीड हसते और मजे लेते तमाशा देखते रही तो कोई मोबाइल पर इस नजारे को सेंड करने के लिए इन दोनों की तस्वीरे लेने लगा और इन दोनों को उस घायर बच्चे के इलाज के लिए दो लाग का खर्चा भी करना पड़ा तभी वो फकीर उनके पास आकर बोला बेटा ज्यादा लगी तो नहीं और फकीर बोला तुमने मेरी पहली मुस्कुराहट का मतलब समझा होता तो शायद मैं अपने यार को रोक भी लेता लेकिन इन युवक युवती को फकीर की ये बात कुछ समझ में नहीं आई फिर इस फकीर ने उन्हें पूरा मामला समझाते हुए कहा कि जब तुने मुझे पर सिगरिट का धुआ उच्छाला तो मेरे यार को ये बात पसंद नहीं आई लेकिन मैं तो मुस्कुराकर बात टालने की सोच रहा था तुने फिर मेरे सर पर पान की थूख फेकी मेरे यार को और ज्यादा गुस्सा आया और मैंने फिर मुस्कुराकर बात शांत करने की सोची फिर तेरे यार ने मुझे गाली दी मैंने तब भी मुस्कुराकर बात वही खत्म करनी चाही लेकिन जब तेरे यार ने मुझ पर हाथ उठाया तो मेरे यार से ये सहा नहीं गया और फिर देख मुझ पर धुआ फेकने के बदले तेरा मोही कीचर से रंग दिया मुझ पर पान की लाल थूक तूने फेकी मेरे यार ने तेरे सर को लाल लहू से रंग दिया तेरे यार ने मुझे गाल पर एक जापर रसीद किया लेकिन तेरे यार पर जो लोगों ने तमाचे जड़े उनकी तो गिंती ही नहीं और तुम दोनों जाते जाते मुझ पर खिल्ले उड़ाते गए लेकिन मेरे यार ने तुझ पर ना जाने कितने लोगों को हसवाया और तेरी इन शकलों की तस्वीरे ली और तुम्हारा तमाशा बन गया और तेरे यार ने मेरी जेब से दस का नोट निकाल कर हवा में उड़ा दिया लेकिन बदले में उसे अपनी जेब के दो लाख निकालने पड़े क्या करूँ मेरे यार की यारी ही ऐसी है मेरी जरा भी तकलीफ उससे देखी ही नहीं जाती